दिन भर परिक्रमा से आये हैं, आपके भक्ति का उत्साह इतना है कि दिन भर की ठकावट का प्रभाव बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो आज यहां ना केवल वेलगाम मंदिर की और से जो यात्रा आईजित की गई है, उसमें आये हुए भक्त हैं, परन्तु विशाखा पटनम के भी अनेक भक्त हैं। आप में से कितने भक्त विशाखा पटनम में रहते हैं, हाथ उपर कीजिए। आज सुबह हम कूर्मदेव का दर्शन करके आए। कल सिम्हाचलम जाएंगे वरह नरसन देव का दर्शन करने के लिए। दशावतारों में से तीन अवतारों के दर्शन तो इन दो दिनों में होंगे। इसलिए जैदेव गोस्वामी द्वारा रचित दशावतारस तोत्र को हम अभी गाएंगे। मुझे बताया गया कि वाटसैप में आप क्यों सब भेजा गया है। गीत गोविंद से है ये जिसमें जैदेव गोस्वामी ने दस प्रसिद्ध भगवान के अवतारों का उलिख किया हुआ है। प्रालायपायोधे जाले दृतवानसिवेदम वितवहे त्रचरेत्रमाखेदम। केशवद्रेता मेन शरीरा जया जगतीशा हरेत्रमाखेदम। जया जगतीशा हरे जया जगतीशा हरे जगतीशा हरे जगतीशा हरे पूलतरे तिश्ठतितवा प्रेष्ठे धारन धारन किन चक्र गरिष्ठे केशवद्रेता कूर्म शरीरा जया जगतीशा हरे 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 शशिनिकालंककलेवनिमाग्नाः सब्सक्राइब शब्सक्राइब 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 केशवध्रेता शुकर रूपा जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे शब्सक्राइब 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 पूर्तनु ब्रेंगम् वाकरा कमालवरे नाखामार्बोताशे दालेता हे रण्याकशे पूर्तनु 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 ब्रेंगम् जय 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 गतिशा हरे जाय जागदी शहरे चालय शिविक्रमाणे बलेमाद भूतवामना पदनखानी रजनित जनपावना चालय शिविक्रमाणे बलेमाद भूतवामना केशव दृता वामन रूप जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे जय जगदीश हरे क्षात्रिय रुधिरम जगदपगत पापम सिनपयसिपयसिशमितभवतापम केशा वाद्रेता भ्रेगोपाती रोपा जाय जागदीशा हरे जाय जागदीशा हरे जाय जागदीशा हरे जेशा वाद्रेता भ्रुपाती रोपा जाय जागदीशा हरे वितरसी दिक्षूराणे दिक्पाती कमनीयम दशा मुखा मौलि बलिम्रमनीयम केशा वाद्रेता राम शरीरा जाय जागदीशा हरे जाय जागदीशा हरे जाय जागदीशा हरे जेशा वाद्रेता राम शरीरा जागदीशा हरे वहसिवपुशिविषदे वसनम जलदाभं हलाहति भेति मेलितय मुनाभं वसिवपुशिविषदे वसनम जलदाभं हलाहति भेति मेलितय मुनाभं केशवध्रिता हलधर रूपा जय जगदीश हरे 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 केशा वद्रेता बुद्धा शरीरा जय जगदीशा भरे जय जगदीशा भरे जय जगदीशा भरे शरीरा बुद्धा शरीरा जय जगदीशा भरे मलेच्छा निवहा निदाने कलया सिकर अवालम धूमा के तुम्ही वक्थे मापी कर आवलम केशव द्रेता कल की शरीर जय जकदीशा हरे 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 जकदीशा हरे जकदीशा हरे जकदीशा हरे श्री शीरादा दामुदर की जय । श्री वरह दे भगवान की जय । श्री कूरम दे भगवान की जय । आपे महन दे ह्रिस्णव। अमक्नान तिमिरां धस्या याना जनशलाकया चक्षरों मिलितं येना तस्मय श्रीकुरवे नमहा श्रीचेतन्यमनों भिष्टं स्थापितं येना भूतले स्वयं रूपकदामह्यं दधाती स्वापदांतिकं वंदेहं श्रीगुरव श्रीयुत पदकमलं श्रीगुरुन वैष्णवांस्या श्रीरूपं साक्रजातं सहगनरगुनाथान्वितं तंसजीवं साद्वेतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्यदेवं श्री राधा कृष्ण पादां सहगनललिता श्री विशाखान वितांस्या नम ओम विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामे निति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गोरवाने प्रचारिने निर्विशेष शुन्यवादी पास्चात्य देशतारिने मुकं करोती वाचालं पंगुम लंगायते गिरिम यत कृपातमहं वंदे श्री गुरूंधी नतारणं वांचा कल्पतरू भ्यस्चा कृपासिंधो भेवचा पतितानां पावनेभ्यो वैष्ण वेभ्यो नमो नमहा नमो महा वदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्या नामने गौरत विशे नमहा पंचतत्वात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यं नमामी भक्तशक्तिकं आराध्यो भगवान्य व्रजेशतनयस तद्धाम व्रिंदावनं रम्या काचि दुपासना व्रजवदू वर्गेनया कल्पिता श्रीमत भागवतं प्रमानम अमलं प्रेमा पुमर्थो महान श्री चैतन्य महाप्रभोर्मतमिदं तत्रादरना परह हे क्रिष्ण करुणा सिंधो दीन बंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्तकांचन गोरांगी राधे वृंदा वनेश्वरी विष्भानु सुते देवी प्रणमामी हरीप्रिये जय श्री क्रिष्ण चैतन्य प्रभुनित्यानन्दा श्री अद्वेत गदाधर श्री वासादी गोरभक्त वृंदा हरे खृष्ण हरे खृष्ण हरे खृष्ण क्रिष्ण हरे खृष्ण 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 हरे जहां पे हमने श्री कुर्मदेव का दर्शन किया Hare Krishna, do you change it? Don't change, once it's set. Hare Krishna, this thing is echo, some echo there. Whatever it was before, just leave it. अब आपने दर्शन केवल पाँच या दस सेकेंड के लिए किया होगा. हो सकता है आपको थोड़ा ज़्यादा भी समय मिला हो. तो कहीं आपके मन में ये विचार ना आए, इतनी दूर से हम आए, इतने दिन बिता कर यहां आए, इतना कश्ट सहन करना पड़ा यहां पहुँचने के लिए, और यहां भी पाँच सो भक्तों के बीच में फिर बस में आना जाना रहना आओ, इस गर्मी में और फिर दर्शन हमारे हुए केवल पाँच सेकेंड, दस सेकेंड के लिए. तो केवल दस पंद्रे सेकेंड के लिए, हम इतना सब कर रहे हैं, हम याद रखना है, कि यह केवल दस पंद्रे सेकेंड के दर्शन की बात नहीं है. अवश्य वो तो बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ही मधुर है, भगवान के उस श्री विग्रह का दर्शन जब करने का स्वभाग्या में मिलता है, जो स्वयम भू है, जिसका इतिहास इतना प्राचीन है, जहां स्वयम श्री चैतन ने महाप्रबू आये थे, महान वैश्नव आचारे आचुके हैं, और आज में इतनी बड़ी संख्या में इतने श्रद्धालू भक्त जाते हैं, वहां अवश्य भगवान के सुन्दर रूप का दर्शन करना बहुत ही अच्छी बात है, इसके लिए तो हम गए थे, फिर भी केवल वो दस, पंदर, बीस सेकेंड की बात नहीं है, अब जो भी हम सब तयारी कर रहे थे, इस यात्रा में आने के लिए, आर्थिक तयारी और अने बहुत आने जाने के लिए, सारी तयारियां, हमारी मानसिक तयारी, और फिर यहां तक आये, और इतना कुछ कष्ट उठा कर आये हैं, और वहां तक गए, ये भी हमें उस पंदर, बीस सेकेंड में गिनना चाहिए, ये भी उस पंदर, बीस सेकेंड से भिन्न नहीं है, हमें नहीं सोचना चाहिए कि केवल जो हमने 15 सेकंड का दर्शन किया है वही मात्र मूलिवान चीज है इस यात्रा में अब तक नहीं ऐसा नहीं है जैसे हम उस दिन चर्चा कर रहे थे कि जो हम भाव लेकर जाते है ऐसे यात्रा में ऐसे परिक्रमा में धर्शन में वो भाव वास्ते में हमारे चित्त को शुद्ध करता है धर्शन के लिए हमें तयार करता है वैसे तो कई परियटक लोग भी हैं जो जाके धर्शन कर लेते हैं यह कोई ऐसे अधिकारी व्यक्ति भी होंगे जो जाकर उनका कर्तव्य है इसलिए दाके दर्शन कर लेते हैं उनको कोई व्यवसा करनी होती है अपनी नौकरी है तो वो तो दर्शन कर ही लेते हैं पर उन्तु भाव उनका हो सकता है सही नहो तो उतना लाब नहीं मिलता है उन्हें भले वो लंबे समय के लिए क्यों न भग भगवान के सानिध्य की बात केवल उनके निकट खड़े रहने से नहीं होता। भगवान के सानिध्य का अनुभव रेदे में किया जाता है। रेदे में भगवान को प्रकट कराना है, तो श्रवन करना है, कीर्टन करना है, स्मरण करना है, तब जाके भगवान हमारे निकट होंगे, और ऐसे यात्राओं में आने का उद्देश तो वही है, कि हम भगवान के और निकट पहुँचें, ये सब उपवास है, अब आप कहेंगे कि प्रसात खू हमने ले लिया, और अब भी लेने जा रहे हैं थोड़ी देर में, परंतो उपवास का वास्तविक अर्थ है, कि हम उपवास अर्थात निकट, और वास मतलब निवास करना, भगवान के निकट जाके वास करना, ये है उपवास, साधारणत है, उपवास शब्द का अर्थ सब के मन में ये है, कि भोजन नहीं खाना, प्रसाद ग्रहन नहीं करना, ये तो एक अर्थ है, और जब ऐसे भोजन नहीं ग्रहन करते हैं, तो उसका उद्देश है कि हम भगवान को प्रसन करना चाहते हैं, भगवान से निकट आना चाहते हैं, इसलिए तो ये थोड़ी बहुत तपस्या कर रहे हैं, परंतो प्रसाद ग्रहन नहीं करना, ये केवल उपवास नहीं है, प्रसाद नहीं ग्रहन करना, उसके पीछे क्या भावना है, ये महत्वपूर्ण है, क्या उद्देश है, ये महत्वपूर्ण है, तो इसलिए हम शुरुवात से लेकर अंत तक हमें जानना चाहिए कि इस यात्रा में हरे क्षण हमाले लिए लाब दायक है, मूलिवान है लंबी कतार में खड़े रहते हैं भगवान का दर्शन करने के लिए तो उसका हरे क्षण भी उतना ही मूलिवान है जितना कि वो पाँच क्षण जब हम भगवान के श्रीव विग्रहे के सामने खड़े हो जाते हैं बलके वास्तविक शुद्धिकरन तो उस समय होता है, जब हम प्रतीक्षा कर रहे होते हैं, तीवर अपेक्षा होती है कि कब भगवान का दर्शन हो, कब, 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 कब जब आते हैं भगवान के सामने तो वो चौकिता अरह हटो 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 ध्यान रहता ही नहीं है ऐसे होता है ना शांती से दर्शन भी नहीं लेने देते क्योंकि बेचारे क्या करे उनकी समस्या है कि इतनी भीड है इतने सारे लोग है काफी लंबे समय से कतार में खड़े हैं और सारे भग लंबे लंबे समय तक दर्शन करते हुए खड़े रहे गए तो फिर कतार तो और भी लंबी हो जाएगी लोगों को असुविधा बहुत होगी तो वो बेचारे अपना करतवे कर रहे हैं परंतु मन विचलित हो जाता है ध्यान से भक्ति पूरवक हम दर्शन करना चाहते हैं कोई कुछ कह रहे हैं कोई दर्शन आरती कुछ चिला रहे हैं कोई कुछ कर रहे हैं तो हो सकता है ध्यान उतना केंद्रित नहीं रह पाता है उन पांच-दस क्षणों में परंतु उस दर्शन के पहले और उस दर्शन के बाद भी जो हमारी भावना होती है वो भी महत्विपूर्ण है तो यह सब कहने का उद्देश यह है कि कहीं आप निराश्न हो जाए कि केवल पांच सेकंड के लिए हमें दर्शन मिलते हैं कोई बात नहीं kभी यह पांच सेकंड भी बहुत अच्छे होते हैं बहुत जादा दर्शन करने का आवसर भी मिलता है न तो क्या होता है अती परिचयात अवग्ञा अरे हमारे हैं दर्शन तो रोज करते हैं इसलिए भगवान के श्री विग्रह के सामने हम बातचीत करते हैं, प्रजल्प करते हैं, उची आवाज में बात करते हैं, किसी कुपर गुसा करते हैं, मुबाइल फोन पे बात करते हैं, ये सब अती परिचायाद अवग्याँ. इस से बहतर ये है कि केवल दस सेकंड के लिए हमें दर्शन मिलें, लेकिन उसकी तैयारी मानसिक रूप से हम इतनी तीवरता से करें, कि वो पाँच दस सेकंड हमारे लिए बहुत ही मजबूत बलवान होंगे, आद्ध्यात्मिक पोशन के द्रिश्टी से. तो खेर, कूर्मक्षेत्र में हमने उस मंदिर के इतिहास के बारे में संक्षेप में सुना, उसकी विशेशताए क्या हैं, उनके बारे में भी हमने कुछ सुना, और ये भी सुना कि कैसे श्री संप्रदाए, विशेश रूप से श्री रामानुजाचार्य और उनके शिश्चों का कितना गहरा संबंध है, उस थान से और उस विग्रह से, और फिर मध्वाचार्य संप्रदाए के श्री नरहरे तिर्थ का भी कितना गहरा संबंध है, कूर्मक्षेत्र से, और श्री चैतन्य महाप्रभू का जो गहरा संबंध है, इस थान से, इसकी चर्चा करने के लिए हमें समय नहीं मिला, इसलिए इस लीला का वर्णन हम हो सकता है कल या परसों कहीं किसी स्थान में करेंगे, जब हमें समय मिलेगा, तो याद रखिएगा कि कूर्मक्षेत्र की एक कता बाकी है अभी तक, किस प्रकार से चैतन्य महाप्रभू ने कूर्म ब्राह्मन और वासुदेव विप्र का उध्धार किया, और उनको कौन से अच्छे अच्छे शिक्षाएं प्रदान की, पर तो आज हम संक्षेत में चर्चा करना चाहते हैं, उस थान का जहां हम कल जा रहे हैं, प्राता है काल, सिम्हा चलम, आप में से कितने भग सिम्हा चलम कहे हुए हैं, हाथ उपर कीजिए, आच्छा, विशा विशाखापत्न में जो रहते हैं, आप तो गए ही होंगे, अच्छा ये बताए, जो विशाखापत्न में रहने वाले भग्त हैं, आप में से कोई ऐसे भग्त हैं, क्या जो सिम्हा चलम नहीं गए हैं अभी तक, हाथ उपर कीजिए, अच्छा है, ठीक है, नहीं तो दंड क योगे थे आप, तो आप बड़े शद्धालू भग्त हैं, आप बहुत ही भागिशाली हैं, कि श्री वरहदर्शिम्ह देव की इतने निकट आप यहां निवास करते हैं, और आपको बार-बार यहां जाके दर्शन करने का सुफसर मिलता है, तो सिम्हाचलम, सिम्ह अर्थात, सिम्ह अब जानते हैं, अचला, अचला अर्थात परवत, तो जिस परवत पर नरसिम्ह साथ में वरह भी हैं, वो विराजमान हैं, तो उस परवत को सिम्हाचलम कहते हैं, या सिम्ह गिरी भी कहते हैं, वैसे ही है श्री वरह लक्ष्मी नरसिम्ह मंदिर वैसे काफी उचाई पर है बहुत ज़्यादा तो नहीं लगबग कितने 800-800 मीटर लगबग होगा और बहुत प्रसिद मंदिर है इस आंधर प्रदेश के प्रांत में तिरुपती बालाजी के बाद में शायद ये सबसे प्रसिद मंदिर है बहुत सारे लोग बहुत सारे दर्शन आर्थी यहां पर आते हैं और जहां तक आर्थिक परिस्थिती की बात है तो यहां जो धनराशी कठी होती है वो भी तिरूपती के बाद ही दूसरे नंबर पर है वैसे यहां आंधर में 32 महत्वपूर्ण नरसिंग मंदिरों का उलेक हुआ है उन में से यह एक महत्वपूर्ण है जब हम कल जाएंगे हम देखेंगे कि खिले के समान है इस सारा मंदिर वहाँ पर और जिस तरह से हम आज चर्चा कर रहे थे कि श्री कूर्मिक शेत्र में भगवान पश्चिम की और मुख दिखा रहे हैं यहां मंदिर ही पश्चिम की और है पश्चिम की और मंदिर का मुख है क्योंकि यह एक विजय का संकेत है और इस मंदिर में दो कुंड हैं आज कूर्मिक शेत्र में हमने देखा श्वेत पुशकरिनी कितना सुन्दर तालाब था सुन्दर पुशकरिनी है तो यहां भी सिम्हाचलम में है स्वामि पुशकरिनी और गंगाधारा ऐसे बताए जाता है कि जिस तरह से कूर्मक शेत्र में श्रील रामनुजचारी ने सारे पूजा अर्चना विधी की स्थापना की उसी तरह यहां सिम्हाचलम में भी श्रील रामनुजचारी ने सारे विधीयों की स्थापना कर दी और कल्यान उत्सव, चंदन उत्सव, ऐसे बहुत सारे उत्सव यहाँ मनाए जाते हैं और आप सब जानते हैं कि जब दिती और कश्यप मुने के दो पुत्र उत्पन्न हुए हिरन्य कश्यपू और हिरन्याक्ष तो सारे ब्रमान में वो उपद्रव मचाने लगे सब जगे जाके लोगों को परिशान करते, हैरान करते सब सारे ब्रमान के नाक में दम बन गए थे वो तो हिरन्याक्ष ने पृत्वी को अपने कख्षा से हटा कर नीचे रसातल के पास डाल दिया बलकि उससे नीचे भी तो भगवान श्री विश्णु को वरह अवतार लेना पड़ा और उन्होंने पृत्वी लोग को फिर नीचे से उपर उठाया और अपने स्थान में पुनह स्थापित कर दिया और ये करते हुए वरह देव ने हिरन्याक्ष का वद भी किया तो जब ऐसे हो गया तो हिरन्यकश्चप जो उनके भाई थे वो हिरन्यकश्चप ने उपदर मचाना बढ़ा दिया जब ये असेहनी हो गया देवताओं के लिए तो सारे देवगण भगवान विश्णु के पास गए अब जानते हैं कि जब भी बर्मांड के भीतर कोई उत्पात मचाता है भक्तों को देवताओं को कष्ट देता है और यदि देवताओं के हाथ के बाहर मामला हो जाता है तो फिर सारे देवताओं भगवान विश्णु के पास जाते हैं क्षीर सागर के तट पे खड़े होते हैं तपस्या करते हैं तो ये भी एक वैकुंठ लोक है तो खेर वैकुंठ के द्वार पे गए सारे देवताओं भिरन कष्ट के अत्याचारों की खबर भगवान तक पहुँचाने के लिए और उनसे निवेदन करने के लिए कि इसका कोई उपाय आप धून लीजिए तो भगवान श्री विश्नु का दर्शन करने के पहले वहाँ द्वार में एक व्यक्ति खड़े थे उनके द्वार पाल आप तो जानती ही हैं कि जब चतुष कुमार वैकुंठ के द्वार पे पहुँचे थे उस समय जय और विजय नाम के द्वार पालो ने उनको रोका था और फिर थोड़ी बहस वहाँ हो गई थी और फिर उनको शाप मिला था कि उन्हें प्रित्वी पर जन्म लेना होगा उन्हें चैन करना था कि साथ जन्म भक्त के रूप में जीएं या तो फिर तीन जन्म असुर योनी में जबकि वो भगवान के शत्रू बनेंगे तो जय और विजय ने दूसरा उपाय चायन किया क्योंकि वो चाहते थे कि शीग राती शीग वो भगवान के पास लोटके चले जाएं साथ जन्म यहां प्रित्वी लोप में इस भौत एक जगत में उनको बिताने की इच्छा नहीं थी तो खेर इस समय जब देवतागण भगवान विश्णु के द्वार में गए तो वहां पे एक उनके दूत थे विश्णु दूत जिनका नाम था सुमुख तो सुमुख ने उनको रोका और थोड़ी बहुत बहस हो गई देखिए भक्तों की बीच में बहस हो जाती है कभी कभी सब अनुभवी हैं इस बात कहना तो उस से में भगवान विश्णु को अच्छा नहीं लगा तो उन्होंने कहा कि सुमुख तुमने मेरे भक्तों की प्रती अपराद किया है यह अच्छा नहीं है तो तुम्हें नीचे जाना होगा बहुत एक जगत में प्रिथ्वी लोख में जनम लेना होगा और देवताओं से उन्होंने कहा मैं जानता हूँ कि आप सब क्यूं यहां पर आये हो तो यह सुमुख है यह मेरे अवतार लेने का कारण बन जाएगा और सुमुख की कारण फिर मैं हिरन्यकश्यप का वद कर लूँगा इसलिए आप सब चिंता नहीं करना जिस तरह से जय और विजय यहां इस भौतिक जगत में आए भगवान की योजना से उसी तरह से यह सुमुख यह भी इस भौतिक जगत में आए भगवान की योजना से उनकी इच्छा से अन्य था और कोई भगवान के धाम से गिर नहीं सकता एक बार कोई भगवान के धाम को प्राप्त हो जाता है तो पुन है उसकी पतन की कोई संभावना नहीं रहती है तो फिर भगवान ने कहा कि ये सुमुख ये मेरी योजना है कृपया पुरा मत मानो तो मेरी लीला में तुम भी शामिल हो जाओ तुम आगे जाके हिरन कश्चप के पुत्र बनोगे और तुम्हारा नाम होगा प्रहलाद और तुम्हारी रक्षा करने के लिए मैं प्रकट हो जाओंगा तो इस तरह से प्रहलाद का जन्म हो गया और हम सब तो जानते हैं बार बार हमने सुना है कि किस तरह से प्रलाद स्वाभावे गरूप से ही जन्म से ही भगवान कृष्ण के भगवान विश्ण के भक्त थे और ये बात हिरन कश्चप को बिलकुल पसंद नहीं आई तो बार बार समझाने का प्रयास किया हिरन कश्चप ने कई बार ढाटा भी परंतु प्रहलाद महराज अपने भक्ति को कैसे छोड़ते हैं कई अपशब्द कहे हिरन कश्चप ने ढमकियां दी तरह तरह से यहां तक कि उनको झान से मानने के भी प्रयास किया उन्होंने कभी पागल एक उनमत हाथी के पैरओं के के अस्तरों के द्वारा आक्रमन किया गया प्रलाद के कोमल छोटे शरीर के उपर ऐसे बहुत सारा प्रयास हिरन कश्चप ने किया परंतु एक भी बाल प्रलाद के शरीर का बंका नहीं अंत तह हिरन कश्च अपने सोचा मुझे मामला अपने हाथ में लेना चाहिए ये मेरे सैनिक लोग ठीक से कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो उन्हें इस परवत पर लेकर आए जिसका नाम हरे कृष्णा हरे कृष्णा जिसका नाम आज सिम्हा चला है तो इस परवत के उपर ले आए और उपर से नीचे तो समुद्र है तो उपर से प्रलाद को प्हेंग दिया अब उस समय परवत और भी उँचा हुआ होगा अभी 800 मीटर है उस समय तो और भी बड़ा हुआ हुआ बहुत उचा हुआ होगा ये तो सत्य युक की बात है तो वहाँ से उपर उन्होंने पानी में समुद्र में भैक दिया और इसको उपर पहाड भैक दिया तो जब प्रलात गिर रहे थे गिरे पानी में आए उस समय पहाड उनके उपर आया तो भगवान विश्नु एन वक्त पर आये और आके उन्होंने प्रलाद की रक्षा की कैसे बस उस पर्वत को थोड़ा से उपर किया ताकि प्रलाद नीचे से जल्दी से चले आए अब देखिए ये प्रश्न हो सकता है कि यदि भगवान को प्रलाद की रक्षा करनी थी तो पहले ही क्यों नहीं किया ऐसे क्यों होने दिया कि हेरन कश्रप ने प्रलाद को उपर से फैंक दिया प्रलाद नीचे गिरे उनके उपर भी एक पर्वत आ गया और फिर एन वक्त पर जाकि थोड़ा सा हिला दिया पर्वत को ताकि प्रलाद नीचे से निकल सके तो भगवान ने ऐसे किया हम सब को सिखलाने के लिए दिखलाने के लिए कि देखो मेरे शुद भगत कैसे होते हैं किस प्रकार से मेरे उपर पूरी तहसे निर्भर रहते हैं अपने लिए ऐसे शुद भगतों को कोई भय नहीं होता है अवश्य रक्षबे क्रिश्ना क्रिश्न अवश्य मेरी रक्षा करेंगे रक्ष शती इति विश्वासो यब पूर्ण विश्वास होता है मेरे भगतों की कि मैं उनकी रक्षा करूंगा और भक्त ये भी जानते हैं कि भगवान की रक्षा का अर्थ ये नहीं है कि हर बार भगवान हमारी शरीर की रक्षा करें क्योंकि अंततह ये शरीर तो नश्वर है यदि ये मतलब निकाला जाए भगवान के रक्षा की कि भगवान हमारी शरी की रक्षा हर समय करेंगे तो किसी की मृत्वी होगी नहीं किसी भग्त की परंतु भगवान क्यों चाहेंगे कि उनकी शुद्ध भग्त यहां पे भौतिक जगत में इस भौतिक शरी धारण करके रहें ये कोई अच्छा स्थान तो है नहीं कोई सुविधा जनक परिस्थिती तो है नहीं भगवान तो चाहते हैं कि उनके शुद्ध भग्त शीगराती शीगर उनके वैकुंठ जगत में आ जाएं अध्यात्मिक देह में जहां इस भौतिक शरीर के कोई कष्ट न रहें इस भौतिक संसार के कोई कष्ट न रहें तो प्रलात ये भी जानते थें कि यदि भगवान चाहें तो रक्षा करेंगे मेरे शरीर का नहीं चाहें तो नहीं करेंगे आखर ये शरीर भी तो उन्हीं की संपत्ती है ये मेरी संपत्ती नहीं है ये बहुत महत्वपूर्ण भावना है देखिए ये जानना कि हमारा शरीर ये भी हमारी संपत्ती नहीं है ये भगवान की संपत्ती होने के कारण केवल भगवान की सेवा में इसका प्रयोग किया जाना चाहिए और इसलिए हम इस शरीर को भी एक प्रकार का मंदिर मानते हैं क्योंकि हमारे शरीर के अंदर, हमारे रहेदे में, अनतह करण में भगवान श्री कृष्ण पर मात्मा रूप में विराजमान हैं इसलिए हम जब किसी को नमसकार करते हैं तो किवल उस व्यक्ति को नहीं करते परंतो उस व्यक्ति के रहेदे में इस्थित भगवान को भी करते हैं इसलिए जिस प्रकार से किसी एक दिवी वस्तु को हम लांग के नहीं जाते यह हम पैरों से छूते नहीं हैं उसी तरह से किसी के शरीर को हमें लांग के नहीं जाना चाहिए समझ लीजी कोई प्रणाम कर रहे हैं और हम जल्दी में हैं बहुत सारे लोग मंदिर में प्रणाम कर रहे हैं तो शरीर को लांग के हम जाएं ये ठीक नहीं है एक तो ये वैशनव है इसलिए अपराद है और दूसरी बात है रहिदे में भगवान है तो ये मंदिर है तो खेर प्रलाज जानते थे कि क्योंकि ये भगवान की संपत्ती है भगवान उतने ही समय के लिए इस शरीर को बनाए रखेंगे जितना की आवश्चक है उनकी सेवा के लिए जब भगवान को लगे कि अब इस शरीर की आवश रखता नहीं है इस शरीर को वो नश्ट कर देंगे तो प्रभुपाजी कहा करते थे राखे कृष्ण मारे के मारे कृष्ण राखे के यह है प्रलाद की भावना राखे कृष्ण मारे के अर्था जब कृष्ण किसी की रक्षा करना चाहते हैं तो कौन उसको मार सकता है जैसे प्रलाद महाराज जब भगवान ने ठान लिया था कि मुझे प्रलाद के रक्षा करनी है तो हिरन कश्चप जो सबसे शक्ति-शाली असुर था संपूर्ण ब्रह्मांड में देवता गण भी उनसे डड़ते थे उनके भुरकुटी के ऊपर करने से ही कापने लगते थे देवगण इतने शक्ति-शाली वो थे परन्त वो भी प्रलाद को हानी नहीं पहुंचा पाए क्योंकि कृष्ण भगवान उनकी रक्षा कर रहे थे तो जब कृष्ण ने निश्चे कर लिया कि मुझे प्रलाद की रक्षा करनी है तो हिरन कश्च भी और उनके साथ ही भी और कोई भी कुछ भी नहीं कर पाया दूसरी और मारे कृष्ण राखे के जब कृष्ण ठान लेते हैं कि किसी को मुझे मारना है किसी की हत्या करनी है या असुर का वद करना है तो कौन उस व्यक्ति को बचा सकता है जैसे कि हिरन निकश्च भी की साथ में हुआ हिरन निकश्च भी और ने सोचा कि वो बहूत बुद्akingान है ऐसे वर्दान मांग लिया प्रह्माजी से उन्होंने सोचा कि वो पीछे के दर्वा से आके अम्रितत्व के अवस्था को प्राप्त करेंगे सामने वाले दर्वा से तो प्रवेश नहीं मिला ब्रह्मा जी से उन्होंने पूछा था वर्दान जब ब्रह्मा ने कहा कि मैं बहुत प्रसंद हूँ क्या वर्दान चाहते हो हिरने कश्यपू तो हिरने कश्यप ने कहा था मैं अमर्टत्व चाहता हूँ अमर होना चाहता हूँ तो भर्मा जी ने कहा ये संभब नहीं है मैं स्वयम अमर नहीं हूँ तो मैं कैसे तुम्हें ये वर्दान दे सकता हूँ और कुछ मांगो तो सामने के दर्वाजे से अमरितत्प के जगत में प्रवेश नहीं ले पाए कर पाए हिरने कश्षप अब पीछे के दर्वाजे से जाना चाहते थे एक ऐसे वर्दान मांग के जो सोच रहा था हिरने कश्षप कि मैं इतना बुद्धिमान हूँ ऐसे वर्दान मांगूंगा कि कोई भी मेरी हत्या नहीं कर पाएगा किसी भी अवस्था में नहीं होगी मेरी मृत्यू अंदर नहीं, बाहर नहीं उपर नहीं, नीचे नहीं, जल में नहीं भूमी पर नहीं, हवा में नहीं, देवगणों से नहीं, यक्षों से नहीं, राक्षिसों से नहीं, इत्यादी इत्यादी, रात में नहीं, दिन में नहीं, अस्त्र से नहीं, हाथों से नहीं, बहुत से ऐसे शर्ट उन्होंने रखे, और भ्रह्मा जी ने स्वीकार कर लिया, अब हिरन कश्यप सोच लेगे अब मैं अमर हो गया अब मेरी हत्या कोई नहीं कर सकता परंतु भगवान आये ना नर्सिंग देव के रूप में और कैसे उन्होंने हत्या कर दी ब्रह्माजी के मान को रखा और कहा कि ब्रह्माजी देखिए मैं मान तो रख रहा हूँ आप मेरे मान भक्त हैं और इस ब्रह्माण के पहले दिक्षित भक्त हैं सबसे वरिष्ट भक्त हैं आप सबसे पहले ब्रह्मन हैं आप और आप आचार्य हैं स्रिष्टी करता हैं तो आपका अपमान होगा तो मेरे मान रखूंगा लेकिन कृप्या ऐसे वर्दान देने के पहले थोड़ा सोच के दीजिए ऐसे बस वर्दान दे दिया तो मुश्किल हो जाता है लेकिन भगवान इतने बुद्धिमान हैं कि वो कोई न कोई रास्ता अवश्य निकाल लेते हैं और उन्होंने निकाला हम सब जानते हैं ये कथा कितनी बार हम सुन चुके हैं तो क्योंकि भगवान ने ठान लिया था कि उन्हें हिरन कश्चप को मारना है तो मार ही डाला उन्होंने कितने सारे वरदान हिरन कशप को मिले थे उनकी कोई परवह न करते हुए और उनका उलंगन न करते हुए भगवान नरसिंग रूप धारन करके हिरन कशप का वद कर दिया तो प्रलाद ये जानते थे राखे कृष्ण मारे के, मारे कृष्ण राखे के तो यदि भगवान अनुमती इस बात के लिए दे रहे हैं कि मेरा शरीर फैंका जाए इस पहाड के उपर से समुद्र में और इस तरह से यदि मेरी मृत्य होनी है और ये भगवान की इच्छा है और मेरी उपर ऐसे पहाड गिर पड़े तो वही सही ये है शरणागती शरणागती का आदर्श है हमारे लिए भले हम इसका अनुकरण हमें नहीं करना चाहिए पर उन्तो अनुसरण तो कंद्र करना चाहिए उनके पद चिन्नों में चलने का प्रयास करना चाहिए प्रहलाद महराज जैसे भक्त हमारे लिए प्रेरना सुरोत होते हैं हमारे जीवन के छोटी-छोटी समस्याओं में प्रहलाद महराज के बड़ी-बड़ी समस्याओं को याद कर सकते हैं और सोच सकते हैं कि ऐसे विकट परिस्तियों में भी उनकी भावना कैसी रही हुए तो इसलिए भगवान विष्णू एन वक्त तक रुके और फिर जाके केवल पहाड को थोड़ा से उपर किये ताकि प्रहलाद आ सके तो प्रहलाद की रक्षा जब हुए अप्रहलाद को फिर भगवान लेकर आए पहाड के उपर और भगवान ने कहा प्रलाद मैं बहुत प्रसंद हूँ कोई वर्दान मांगो तो प्रलाद ने एक वर्दान मांगा कि मैं चाहता हूँ कि आप एक विशेश रूप में यहां पर इस परवत के उपर प्रकट हो जाएं यह एक मिलित रूप होगा पहला रूप जो आपने प्रकट किया था मेरे चाचा हिरनिकशप हिरन्याक्ष का वद करते समय वरह अवतार और दूसरा रूप होगा जो अब आकर थोड़े समय बाद प्रकट करेंगे जब आप मेरे पिता हिरनिकशप का वद करेंगे तो इन दोनों रूप का दोनों अवतारों का एक मिलित रूप आप यहां पर प्रकट कीजिए तो भगवान बहुत प्रसंद हुए अपने शुद्ध भक्तों की बात कैसे मना कर सकते हैं तो कहा तथास्तु प्रहलाद और इस तरह से यह सुन्दर वरह लक्ष्मी नर्सिम्ह रूप प्रकट हुआ तो सर जो है उपर का भाग वरह का है बीच का जो है मनुष्य का है और नीचे का भाग है सिम्ह का है तो यह है विशेश रूप जो भगवान ने धारण की है वरह नर्सिम्ह भगवान का रूप जो सिम्हा चलके मंदिर में है तो प्रहलाद ने सुन्दर मंदिर की स्थापना वहां की कब की जब हिरन कशप का वद हुआ तब उसके बाद यहां पर प्रहलाद आए और उन्होंने यहां पर विग्रह की स्थापना की और मंदिर भी मंदिर का निर्मान भी किया लेकिन याद रखिए ये तो सत्य युग की बात थी इतने वर्ष बीत गए और तब तक बालू और मिठी और हवा के कारण पाने के कारण वो सारा मंदिर जो है वो ढख गया और दिखाई नहीं पड़ रहा था एक बार सो मवंशी राजा पूरुरव जिनका उलेख श्रीमत भागवतम में भी होता है वो वहां से उर्वशी नाम के अपसरा के साथ अपने पुश्पक विमान के उपर सवार होकर जा रहे थे तो जब वो आए सिम्हा चल पे उस समय उनको पता नहीं था कि इसका अध्यात्मिक महत्व क्या है वो रमणी अस्थान था तो वहां बैठ के आराम कर रहे थे उस समय एक आकाश वानी हुई जिसमें राजा पूरुरव और उर्वशी को बताया गया कि यहां पे एक बहुत विशेश मूर्ती है तो यहां पे जितने मिटी भरी है बालू वगरह उसे निकल वाओ यहां एक मंदिर है और सुन्दर विगरह है उसको पुनह स्थापित करके इसकी सेवा प्रारंब कीजिए एक दूसरे वर्णन में ऐसे बताया गया है कि उर्वशी या पूरुरव के स्वप्न में बगवान आए कि जो भी हो और ये भी उर्वशी के स्वप्न में बताया गया कि मेरे शरीर के ऊपर आपको चंदन का लेप लगाना होगा तो राजा पूरुरव और उर्वशी ने फिर यहां खुदाय शुरू कर दी और वास्ता में देखा कि अरे इतना सुन्दर मंदिर लेकिन बहुत प्राचीन था इसलिए ठीक नहीं था वो मंदिर मंदिर की दशा ठीक नहीं थी विग्रह तो बहुत सुन्दर थे फिर पूरुरव और आजाने एक नया मंदिर बनवाया वहां पर और वहां पर वो दोनों सेवा करने लगे काफी लंबे समय तक और जैसे भगवान ने आदेश दिया था कि उनको उनके शरीर की उपर प्रती दिन चंदन का लेप लगाया जाए तो वैसे ही किया जाने लगा और अनेक वर्षों तक ऐसी उपासना और आराधना वहां होती रही जब पुरुरव ने भगवान का शरी वगरह देखा तो उनके चरण कमल है। दिखाई नहीं दे रहे हैं तो भगवान ने कहा परवानी करना मैं सारे लोगों का उधार करने के लिए योग हूँ भले मेरे चरण कमल दिखाई नहीं पड़े तो भी जैसे भगवान जगनात के भी चरण कमल नहीं दिखाई पड़ते हैं परन्तु फिर भी वो पूरी तरह से सक्षम है सब का उधार करने के लिए तो खेर इस तरह दुबारा मंदिर का निर्मान हुआ और बहुत समय ऐसे बीत गया और यह प्रथा आज तक भी चल रही है और यह प्रथा यह है कि प्रती दिन चंदन का लेप लगाए जाता है और अगले दिन जब चंदन का लेप लगाए जाएगा तो पिछले दिन जो चंदन लगाया था उसको निकाला नहीं जाता है उसके उपर लगाया जाता है दूसरा लेप और तीसरे दिन का लेप उसके उपर ऐसे करते करते 364 दिन साल के बीटते हैं या 360 समझे क्योंकि ये चंदर के दिन दर्शिका के हिसाब से है तो लगभग 360 दिन या 69 दिन बीट जाते हैं केवल एक दिन पर ये चंदन जो है वो निकाला जाता है और वो है अक्षय तृतिय के दिन वैशाख महिने के तृतिय तिति पर तो यहां इस दिन क्या होता है इस मंदिर में भगवान का जो निज रूप है उसका दर्शन होता है अन्य जितने भी दिन है वर्ष में उनमें भगवान का निज रूप का दर्शन नहीं हो पाता है कियोंकि चंदन का लेप इतना मोटा हो चुका होता है भगवान के शरीर के उपर तो अवश उनका रूप तो देखते हैं परंतु चंदन का लेप ही जादा दिखाई देता है परंतु इस एक दिवस पर और वो भी केवल बारह घंटों के लिए अक्षय तृतिय के दिवस पर ये चंदन निकाला जाता है और फिर सबको प्रसाद रूप में बाटा जाता है और बारह घंटों के लिए दर्शन आर्थी आके भगवान श्री वरह नर्सिम देव के निज रूप का दर्शन मूल रूप का दर्शन कर सकते हैं बहुत भीड होती है वहाँ अक्षय तृतिय के दिन अब ये एक प्रथा थोड़ी बहुत विचित्र है क्योंकि अन्य वैश्न मंदिरों में अक्षय तृतिय के दिन चंदन का लेप लगाया जाता है और यहाँ इस वंदिर में चंदन का लेप निकाला जाता है अक्षय तृतिय का दिन जो होता है ऐसे माना जाता है कि साल में सबसे गरम दिन होता है गरमी इतनी ज़्यादा होती है और चंदन यात्रा भी प्रारंब होते हैं न तो चंदन यात्रा के समय भगवान के दिविशरीर के ऊपर चंदन का लेप लगाए जाता है उनको ठंडक पहुँचाने के लिए तो अक्षय तृतिये के दिन जान बोज कर विशेश रूप से चंदन लगाए जाता है भगवान के शरीर के ऊपर परंतो इस मंदिर में केवल अक्षय तृतिये के दिन चंदन निकाला जाता है तो खेर ऐसे प्रथा चलती रही चलती रही फिर लगभग ग्यारवे शताब्दी में मतलब लगभग हजार वर्ष पूर्व एक हजार वर्ष पूर्व श्रीला रामा नुजच्यारे सिम्हाचलम में भी आये थे और देखे आश्र की बात ये है कि क्योंकि चंदन का लेप लगाय हुआ होता है इस विग्रह के ऊपर तो बाहिय दृष्टी से यहां भी ऐसे प्रतीत होता है कि ये शायद शिवलिंग है आपको याद होगा कि श्री कूर्म क्षेत्र के बारे में यही चारचाज सुबह हो रही थी कि कूर्म देव का शरीर एक शिवलिंग की तरह दिखाई पड़ता है तो अनेक लोगों ने उस समय ये मान लिया था कि ये शिवलिंग है और ये कूर्म भगवान नहीं है परंतु श्री पाद रामनुजचार ने आके ये स्थापित किया कि वास्तव में ये कूर्म भगवान है और ये शिवलिंग नहीं है तो वैशनप पद्धती से फिर वहां आराधना प्रारंब हुई तो ठीक उसी प्रकार से जब रामनुजचार यहां पर आए तो उस समय भी लोग ऐसे मानते थे कि ये भी शिवलिंग की तरह देख रहे हैं हो सकता है इतने लाखों लाखों साल बीतने के बाद वो ग्यान लुपत हो चुका होगा समय के प्रभाव से कई बार प्रथाएं बदल जाती हैं मंदिर भी जब धक जाते हैं तो पिर प्रथाओं के बदलने की बात तो दूर रही वो तो निश्यत ही संभव है तो पहले एक ऐसी कथा है कई वैशनव इस बात को मानते हैं यह नहीं मानते हैं परंतु वह से बताय जाता है कि रामनुज चार ने कहा कि यह प्रति दिन क्यों चंदन लगाना चाहिए परंतु जब चंदन निकालने का प्रयास किया गया तो उस समय विग्रह के शरी से खून बहने लगा और सभी लोग समझ गये कि भगवान कह रहे हैं कि मुझे चंदन कलेप रोज लगाना ही चाहिए फिर रामनुज चार ने एक्षमा याचना की परंतु खेर ये थोड़े लोग कहते हैं थोड़े लोग नहीं मानते हैं जो भी हो ये एक प्रता है फिर यहां पे श्रील रामनुज चार ने भी वैशन पद्धती से श्री वैशन पद्धती से अर्चा विग्रह की स्थापना करना प्रारंब किया और आज भी उनके अनुयाई हैं उनके शिश्य के वन्शामली में आने वाले जो श्री वैश्नव पुजारी हैं वो वहां सेवा करते है जब रामनुजचारे वहां पर आए तो उस समय वहां पर सिम्हाचल में एक कवी और संगीतकार निवास किया करते थ जिनका नाम था कृष्णमचार युलू वह बहुत सुंदर गीत गाते थे भगवान वरहा नर्श्य में को प्रसन करने के लिए और इतने प्रसन होते थे भगवान कि वह स्वयम नृत्य करते थे तो जब ऐसे सब होने लगा तो इनके रेदे में कृष्णमचार युलू के प्रेदे में थोड़ा सा अहंकार उत्पन होनी लगा और अन्यों के साथ उनके विवहार में बदलाव आ गया और वो अपने आपको विशेश मानने लगे देखिए कितना खत्रा है आध्यात्मिक जीवन में भी ऐसे उपनिशदों में बताया गया है कि आध्यात्मिक जीव है इसके दोनों तरफ में धार है वैसे तलवार के एक तरफ में धार होता है परंतु आध्यात्मिक जीवन ऐसे जिसमें दोनों तरफ से धार है इसलिए हमें बहुत सावधान रहना चाहिए भक्ति अच्छी नहीं करेंगे ठीक ठाक करेंगे तो भगवान सर पे ठोकर मारते हैं ठीक से करो कोई दुख भेजते हैं जिससे हम उनके शरण में फिर इसे जाएं और बहुत अच्छी तरह से भी भक्ती करते हैं तो खत्र तबी आ सकते हैं हो सकता है अच्छे भक्ती करने के कारण हमें सफलता मिले यश मिले प्रशन सा लोग हमारी करने लगें वावा करने लगें कि आप कितने अच्छे भक्त हैं आपने कितनी अच्छी सेवा की है तो हो सकता है कि हमारे हैदे में अहंकार उत्पन हो जाए और जब अहंकार उत्पन हो जाता है और हम सावधान नहीं रहते हैं तो हो सकता है कि हम करें कि मुझे सम्मानित करें तो इनके साथ भी कृष्णमचारियुलोग के साथ ऐसे हुआ और जब श्रील रामानुजाचारे वहां पर आए तो इन्हों ने श्रीपाद रामानुजाचारे के प्रती अच्छा विवहार नहीं किया कि रामानुजाचारे नम्र थे उन्होंने उनसे पूछा कि आप भगवान के इतने निकट हैं इतने सुन्दर गीतों की रचना आप करते हैं और गीत इतने सुन्दर ढंक से मधरू ढंक से गाते भी हैं स्वयम भगवान भी इतने भाव विभोर हो तो कृपया आप भगवान से जाके पूछिए श्री वरह नर्से में देव से जाके पूछिए कि मेरी मुक्ति कब होगी जैन्म मृत्यू के चक्र से मेरा चुड़कारा कब होगा तो कृष्णमचार यू लू गए और उन्होंने पूछा कि रामनुजचार ये पूछ रहे हैं कि उनकी मुक्ति कब होगी तो भगवान ने जवाब दिया कि इस जनम के अंत में होगी निश्य थी होगी इतना ही नहीं वो अनेक लोगों का उद्धार करेंगे उनको मुक्त करे कि जब वो इतने शक्ति शाली हो जाएंगे अध्यात्मिक दृष्टी से कि हजारों के संख्या में लोगों का उद्धार करेंगे उनको भवसागर से मुक्त करेंगे तो क्या वो स्वयम मुक्त होने के लिए योग्य नहीं होंगे निश्य थी होंगे तो फिर कृष्ण मचारी उन्हों अपने बारे में पूछा कि मेरे मुक्ति कब होगी इस जन्ह में नहीं होगी तो गुसा आया उनको उन्होंने श्राप दे दिया भगवान को श्राप दे दिया और कहा कि आप के मंदर के उपर आकर्मन होगा और कई लोग ऐसे कहते हैं फिर आट सो साल बाद मुगलों का यवनों का आकर्मन हुआ शायद ये इनकी श्राप के वज़े से हुआ होगा आखिर वो भगवान पर उस बात को मान लेते हैं कि चलो भाई मेरे भगवान नहीं ऐसे श्राप दिया है तो उसको सत्य करना है तो इस वर्णन इस लीला इस कथा में भी थोड़े भिन्नमत हैं कई लोग हैं जो इस कथा को नहीं मांगते हैं कई लोग मांगते हैं जो भी हो चाहे ये कथा सत्य हो या ना हो सीखने लायक बातें बहुत सारी हैं इस कथा में तो इस तरह यहाँ ये प्रथा आज तक भी चल रही है रामनुजचारे के समय भी और उनके बाद भी चाहे वो उरिसा के राजा हों जैसे गजबती गजबती राजा हों या गंगा देव गंगा वन्श के हों वो सारे बड़े भक्त थे यहां वरह नरसिंग देव के वो आते थे यहां पर बहुत योगदान उनकर रहा बहुत दान दी उन्होंने दक्षिन भारत के भी सारे राजा जो थे अनेक वन्शों के उस सब यहां आया करते थे वहां हमपी के कृष्ण देवराय उन्होंने भी बहुत दान किया यहां पर इस मंदिर में देखे धर्म और धार्मिक स्थानों की रक्षा सही तरह से होनी है तो राज की आश्रे होना आवश्रक है जब ये होता है तो धर्म के पालन में और धर्म के प्रचार कारे में बहुत आसानी हो जाती है जब विरोध होता है है तो फिर मुश्किल हो जाता है पर उंततह चाहे सरकार या राज्य सहारा दे या ना दे यह भक्तों का करतव्य तो भक्तों को चाहिए कि वो इतनी अच्छी तरह से भक्ति करें कि भगवान प्रसंद हो जाएंगे और उनके प्रचार प्रसार के कार में बाधा की बात दूर ही वो बहुत प्रोचसान देंगे सारे साधन जोड़ देंगे ताकि प्रचार खूब बढ़ता रहे और भक्तों की भक्ति और सेवा और भी बढ़ती रहे यहां जो चंदन आता है भगवान को लेप लगाने के लिए ये तमिलनाडू से आता है श्री विलिपुतुर नाम के गाउं से और क्योंकि चंदन का लेप लगाया हुआ होता है तो अन्य भगवान के विग्रणों की तरह है बहुत सारे आभूशन आदी इनके नहीं है केवल चार आभूशन होते हैं वो कभी-कभी धारन करते हैं स्विकार कर लेते हैं मंदिर में लक्ष्मी देवी कभी चोटा मंदिर है आणडाल कभी एक मंदिर है आपने आलवारों का नाम सुना होगा श्री संपरदाय के बहुत महान भक्त थे तमिल भाष्रा में आलवार का अर्थ है जो उन्मत है भगवत प्रेम में तो इन बारह महान भक्तों में से एक महिला थी जिनका नाम था अंडाल तो उनकी भी मूर्ती यहां पे है और शिवजी भी वहां भैरव रूप में विराजमान है बाहर क्यूंकि वो इस क्षित्र के पालक है क्षित्र पाल ऐसे देखा जाता है कि जितने भी महतवपूर्ण वैशनव स्थान है उनमें भगवान शिव अवश्य क्षित्र पाल के रूप में रखवाली करते हैं आयोग्यों लोगों को दूर रखते हैं कि इसलिए लोग जब यहां वरहा नर्सिंग देव का दर्शन करने जाते हैं तो अनेक दोनों तरफ भू देवी और श्री देवी हैं जो कमल पुश्प को धारण किये हुई हैं यहां पर चैतने महाप्रभु भी आये थे अच्छा आठ बज गए तो शायद आज सभी लोगा बहुत ठके हुए हैं सुबै से निकले हुए हैं अपने कमरों में भी शायद आप नहीं गए तो जैसे कूर्मक्षेतर की चर्चा में यह हुआ कि चैतने महाप्रभु ने जो वहाँ लीलाएं की उनका वर्णन करने के लिए समय नहीं मिला तो आज यहां पे भी इस समय जो चैतने महाप्रबुने लीलाएं सिमाचल में की उनका वर्णन करने के लिए अब समय नहीं है लेकिन चिंता की बात नहीं है आने वाले एक दो तीन दिन में अवश्य इन दोनों लीलाओं का वर्णन हम करेंगे